अब इन एरशिप्स का उपियोग क्यों नहीं किया जाता? कारण हिंडनबर्ग आपदा हिंडनबर्ग अब तक का सबसे बड़ा एरशिप था और इसके शानदार इंटीरियर और बिना इंधन भरे लंबी दूरी की यात्रा करने की ख्षमता ने इसे आधुनिक इंजीनियरिंग का एक चमतकार बना दिया लेकिन 1937 में जब हिंडनबर्ग उतरने की तयारी कर रहा था त्रासदी हो गई एक जिंगारी ने एरशिप को उपर रखने वाले हाइडरोजन गैस में आग लगा दी जिससे एक बड़ा धमाका हुआ और हिंडनबर्ग आग की लपटों में जमीन पर गिर गया इस आपदा में यात्री और चालक दल सहित 36 लोगों की मौत हो गई और कई अन्य घायल हो गए जिसके बाद एरशिप युग का अंत हो गया